है लो गाईज कैसे हैं आप सब लोग हम लोग बात कर रहे हैं डिजिटल सरकिट्स की और आज एक बहुत इंपॉड़न टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि है आर्स कॉंप्लिमेंट और आर माइनस वन्स कॉंप्लिमेंट दोनों बहुत ही important topics है और दोनों से related हम बहुत सारे compliment discuss करने जा रहे हैं क्योंकि हमने four type के number system बहुत detail में पढ़े है binary, decimal, octal and hexadecimal. सबके लिए r's compliment और r-1's compliment हम find out करेंगे. सबके लिए बहुत सारी tricks बताने वाली हूं और बहुत easy तरीके बताने वाली हूं इस video में and after this video I bet you can solve any question based on r's and r-1's compliment. So, let's start our discussion with r-1's compliment. अब हम पहला case तब ले रहे हैं जब हमारे पास decimal के बाद कोई भी digit नहीं है in the given number. So, जो हमारा r-1's compliment है वो कैसे find out करेंगे? r raised to power and minus given number minus 1. So, r क्या है? orthoretics value या base value. r की power ले लेंगे n. n क्या है? number of digits in the given number. ओके, so, जो r-1's compliment है उसे represent कर रहे है and double dash r से. अब मेरे पास अगर decimal number system है. decimal number system में r-1's compliment को क्या लिखेंगे? 9's compliment. decimal number system में r क्या होता है? 10. r-1 क्या हो जाएगा? 9. So, decimal number system में हमें 9's compliment निकालना होता है. अगर हमारे पास कोई भी number given है? 5, 1, 2, 0. So, अब इस formula में put करते हैं और find out करते हैं कि r-1's compliment or the 9's compliment कैसे निकालेंगे? So, r क्या है? इस case में? 10. कितनी digits है? 4. So, 10 raised to power 4 minus given number 5, 1, 2, 0 minus 1. Right? तो ऐसे लिखेंगे 10 raised to power 4 क्या होता है? 1 with 4 zeros minus 1 minus 5, 1, 2, 0. 1 with 4 zeros में से 1 गया तो हमारे पास 4 9's बचेगा minus 5, 1, 2, 0. तो मैंने क्या कर रहा है? डिरेक्ली 4 9's लिख दिया है उसमें से 5, 1, 2, 0 को. जैसे ही मैंने subtract करा मुझे मिला 4, 8, 7, 9 जो की है 9's compliment of 5, 1, 2, 0. Right? Similarly हम 1's compliment find out कर सकते हैं. जब हमारे पास binary number system होगा तब हम 1's compliment find out करेंगे. 1's compliment find out करना है given number है 110010. इसका अगर मुझे 1's compliment find out करना है तो यहाँ पर हमने all 9's लिया था. यहाँ पर क्या करेंगे? जितने भी digits हैं उतने 1's ले लेंगे और उसमें से given number को subtract कर देंगे. Right? So, जब हमने all 1's लिये कितने digits हैं यहाँ पर? हमारे पास 6 digits है. हमने 6 1's लिये उसमें से given number को subtract करा. वो इजी तरीका क्या है? कि हम जितने 1's हैं उसे 1 को 0 में convert कर दें और जितने 0 हैं उसे 1 में convert कर दें. तो यह है 1 1 0 0 1 0. 1 को convert करना है 0 को 0 को convert करना है 1 में. तो 1 1 क्या हो जाएगा? 0 0 0 क्या हो जाएगा 1 1. यह 1 क्या हो जाएगा? 0 0 क्या हो जाएगा 1. So 001101 हो जाएगा हमारा complimented number Once compliment number Directly भी हम convert कर सकते हैं Directly आपको करना चाहें तो आप बहुत easily convert कर सकते हैं कोई भी binary number हो उसको once compliment निकालना बहुत easy है अब क्या करते हैं यह जो हमने once compliment निकाला है binary number का उसको given number के साथ add करते हैं हमारे पास जो given number था 110010 इससे add करते हैं इसके compliment के साथ 001101 जब हम इन दोनों को add करेंगे तो हमें फिर से six ones मिलेंगे अब इस six ones में अगर आपने फिर से one add करा और चो carry आएगा उसे discard कर दिया तो आपको zero मिल जाएगा So why it is useful हमने इन दोनों को addition निकाल कर हमने यह देखा क्या represent करेगा minus n तो यह हमारे को negative of given number को भी represent करने के काम आता है negative number represent करने का easy तरीका है once compliment निकाल लेजे So उसको हमने कैसे find out करा जब हमने one add करा और carry discard करा तो हमारे पास zero आ गया when we added the given number with its once compliment right अब once compliment कब फिर से compliment निकाले once compliment का answer क्या था 001101 इसका compliment निकालेंगे तो क्या करेंगे six one से फिर से सब्ट्रेक करेंगे आपके पास आएगा 110010 तो यह फिर से आपको given number मिल गया तो एक और important property आपको मिल गई कि अगर आप once compliment का फिर से once compliment निकालेंगे तो आपको given number मिल जाएगा यह r minus once compliment का given r minus once compliment फिर से निकालेंगे तो फिर से आपको given number मिल जाएगा 9th compliment का 9th compliment निकालिए once compliment का once compliment निकालिए 7th compliment का 7th compliment निकालिए आपको same ही number वापस मिलेगा right? coming to the r's compliment r's compliment में क्या करना है? यह minus 1 हटा देना है so r raise to power n minus the given number तो अब मेरे पास अगर given number है 4120 तो यहां पर कितनी digits है? 4 so 10 raise to power 4 minus 4120 10 raise to power 4 क्या हो गया? 1000 00 minus 4120 तो इसको जब हम find out करेंगे 5780 और alternatively आप क्या कर सकते हैं? आप इसका 9th compliment निकालकर 1 add कर सकते हैं, right? so least significant bit में जब आप 1 add कर देंगे आपको r's compliment मिल जाएगा similarly 2's compliment निकालना है 2's compliment के लिए क्या करेंगे? जितने digits हैं उतने 0's ले ले लेंगे और 1 ले लेंगे उसमें से given digit को subtract कर देंगे 1101 है तो हमें 4 0's लेना और 1 so 1 0 0 0 0 में से 1101 subtract करेंगे हमारे पास आएगा 0011 जो की है 2's compliment alternatively again आप इसका 1's compliment निकाल सकते हैं 1's compliment simply हम लिखेंगे क्या होएगा? 1 को 0 में convert करा 0 को 1 में convert करा तो 0010 आया इसमें हमने 1 add कर दिया तो 0011 आ गया हमारा 2's compliment ये भी बहुत easy तरीका है 2's compliment निकालने का अब 2's compliment को add करेंगे given number से 2's compliment क्या है 0011 given number क्या था 1101 जब हम इन दो लोगो add करेंगे तो हमारे पास आएगा 1 with 4 zeros तो अगर सिर्फ हम यहाँ पर जो carry है उसको discard कर दे तो given number plus its 2's compliment is equal to 0 तो अगे इन 2's compliment directly मुझे दे देगा कि उसका negative number क्या है तो यहाँ से मेरे को पता लगेगा n dash 2 is equal to minus n 2 जो 2's compliment directly represent करता है negative of given number तो अब मैं 2's compliment का 2's compliment निकालना चाहूं तो 0011 था 2's compliment इसका 2's compliment निकालना है तो क्या करेंगे 1 with 4 zeros में से इसे minus करेंगे we will get the given number back जो की है 1101 यह भी बहुत important property है आपको याद रखनी पड़ेगी अब अगर हमारे पास number of bits 5 given है और given number जो given number है उसमें जो bits हैं तो 3 ही है तो क्या करेंगे अब यह हमारी जो given number है वो है 101 तो इसमें से अगर हमें number of bits 5 के लिए निकालना है 2's compliment तो क्या करेंगे हम 1 के साथ 5 zeros लेंगे और उसमें से given number को subtract करेंगे इस case में हम r raise to power n नहीं लेंगे r raise to power जो n हमें जिसने terms में हमें bits में निकालना है answer वो r raise to power करेंगे राइट यहां पर 2 raise to power यहां पर 5 रहेगा तो 1 के बाद 5 zeros लेगा और minus 101 तो हमारे पास आजाएगा 11011 इसका एक और बैस तरीका है कि आप इसका पहले 2's compliment निकाल लीजे तो हमें 2 bit और चाहिए 2 bit के लिए हम 2 1 से इसको pad कर देंगे राइट यहां पर हमारे पास 2 1 extra लगा देंगे तो हमारे पास आजाएगा 5 bits में सिमिलर्ली अगर हमें 1s compliment निकालना है तो 101 का 1s compliment निकालेंगे 010 इसके आगे 2 bits से बैड कर देंगे क्योंकि हमें आंसर चाहिए 5 में और alternatively हम क्या करेंगे 5 1s में से हम 101 को सब्ट्रेक्ट करेंगे हम 3 1s में से 101 को सब्ट्रेक्ट नहीं करेंगे अब जो हमारा 2s compliment है और 1s compliment है उसको निकालने का एक algorithm अगर आपको इस process में थोड़ा difficulty लग रही है तो easily देखते ही number को कैसे हम उसका 2s compliment बता देंगे हमें क्या करना है least significant digit से start करना है और move करना है most significant digit तक जब हम ऐसे move कर रहे हैं तो हमें देखना है कि कितने zeros हैं zeros को as it is छोड़ देना है जैसे ही first non zero digit आएगी उसे replace करना है r minus ai से right r तो हमें पता है redix होगा given number system हमें given होगा कि उसमें r क्या है r minus ai कर देंगे जो की है first non zero digit right moving from lsd to msd जब हम फिर से move कर रहे होएंगे उसके बाद वाली digits को क्या करना है r minus 1 में से subtract करना है और हमारे पास r's complement आ जाएगा for example अब हमारे पास given number है 43400 तो जो last के 00's है उसे तो as it is रखना है अब हमारे पास 4 आया जो की है first non zero digit जो first non zero digit है उसे हमें r में से minus करना है r क्या है यह 10 10 में से 4 minus करेंगे आपके पास 6 आ जाएगा बाकी सब digits को हमें r minus 1 से subtract करना जो की है 9 9 में से 4 को subtract करेंगे 5 आएगा 9 में से 3 को subtract करेंगे आपके पास 3 आएगा so यहाँ पर आपके पास answer आएगा sorry 6 आएगा 56600 answer रहेगा आपका right so 43400 का 2's complement निकाला 56600 क्या कर रहा था ने 00's को as it is रखा 4 को 10 में से subtract करा जो की 1st non zero digits थी बाकी सारी non zero digits को हमने 9 से subtract करा अब आजाते हैं 2nd case पे 2nd case में हमारे पास binary number है 10100 अब क्या करेंगे again हमें अब r को 2 लेना है और बाकी सारा process same रहेगा 3 जो 0 है उनको as it is लिख देना है यहां पर इन दोनों को subtract करना पड़ेगा 1 से 1 में से 0 subtract करा हमारे पास आया 1 1 में से 1 subtract करा हमारे पास आया 0 so इस तरीके से हम represent कर सकते हैं given number अगर हमारे पास जो given number है उसकी number of digits 3 है और हमें answer निकालना है 5 digits में तो again वही करेंगे हम सेम तरीके से 2's compliment निकाल लेंगे बट हम यहां पर 2msb1 से pad कर देंगे तो यहां पर answer आयेगा 11011 क्योंकि 2's compliment हो जाएगा 101 का 011 अब आजाते हैं numbers with decimal digit अभी तक हमने जितने number उठाए किसी में भी decimal digit नहीं था अब अगर हमारे पास decimal digit हुआ so decimal digit के लिए once compliment कैसे find out करेंगे r raise to power n minus r raise to power minus m minus given number अब n क्या है n है जो number of digits before decimal तो let's suppose यह हमारा number है 8654.874 तो इस case में number of digit before decimal कितनी है 4 so r क्या है 10 10 raise to power 4 हो गया ठीक है m क्या है number of digits after decimal so 10 raise to power minus m so after decimal कितनी digit है minus 3 minus the given number right so 10 raise to power 4 क्या हो जाएगा 1 0 0 0 0 minus 10 raise to power minus 3 क्या हो जाएगा 0.001 right तो जब आप इसे subtract करेंगे आपके पास आएगा 9999.999 minus the given number तो अब हम क्या करेंगी इसका भी short trick है कि आप देखिये कि कितने number of digits है उतने ही 9 ले लेने है जहाँ पर decimal है वही पर ही decimal रखना है तो यहाँ पर हमारे पास कितने digits है total यहाँ पर 7 digits है और decimal point है 4 digits के बाद तो हम 7 9s ले लेंगे और यहाँ पर हम decimal ले लेंगे 4 9s के बाद और इसमें से given number को subtract करेंगे हमारे पास और minus 1s कॉंपलिमेंट जो की है यहाँ पर इस केस में 9s कॉंपलिमेंट आ जाएगा जो की है 1345.125 अब हम binary number system की बात करते है binary number system में भी हमें same करना है यहाँ जितने 9 लिये थे ऐसे ही हम यहाँ पर इस केस में 1s लेंगे जितने यहाँ पर हमारे पास digits है before decimal उतने number of 1s लेंगे before decimal जितने number of digits है यह after decimal उतने number of 1s लेंगे after decimal यह 5 digits है before decimal तो 5 1s लेंगे before decimal 3 digits है after decimal तो 3 1s लेंगे हम after decimal उसमें से given number को subtract करेंगे we will be getting 00101.010 और alternatively 1s कॉंपलिमेंट तो आपको 0 को 1 में और 1 को 0 में convert करते ही मिल जाएगा तो इसमें तो और कुछ सोच नहीं नहीं है अब आज आते हैं 7th कॉंपलिमेंट 7th कॉंपलिमेंट में भी हमें क्या करना है number of 7s लेंगे यहाँ पर 47 होंगे before decimal 27 होंगे after decimal उसमें से given number को subtract कर देंगे हमारे पास आएगा 4607.34 43170.43 अब हमें अगर 15th कॉंपलिमेंट निकालना है तो given number given है hexadecimal number given है अब क्या करेंगे उतने ही f लेंगे अब हमारे पास f कितने हो जाएंगे यहाँ पर 4 digits है before decimal तो 4f आजाएंगे before decimal and after decimal 2 digits हैं 2f आजाएंगे after decimal उसमें से given number को subtract करेंगे f f f f .ff में से f13a.fe subtract करेंगे हमारे पास आजाएगा 0e c 5.01 अब हमें r's कॉंपलिमेंट निकालने तो क्या करेंगे पहले r's r minus 1's compliment निकालेंगे इस तरीके से उसमें lsb में हम 1 add कर देंगे तो like let's suppose हमारे पास 78.43 नंबर है इसको पहले हम r minus 1's compliment निकालेंगे कैसे करेंगे 99.99 में 78.43 subtract करेंगे हमारे पास हाजाएगा 21.56 और इसमें हम lsb में 1 add कर देंगे जो कि आजाएगा 21.57 ओके अब अगर हमें negative number को represent करना हो I told you क्योंकि 2's compliment हमारा negative number को directly represent करता है तो positive number को हम as it is लिख देंगे और sign bit अगर positive number है तो 0 रहेगा यह तो हम बात पहले भी कर चुके है negative number है negative number को directly कैसे represent करते है 2's compliment से 2's compliment निकालेंगे negative number का और फिर हम उस negative number को represent कर देंगे अगर हमारे पास number है 101 और given है कि यह positive number है तो उसको कैसे represent करेंगे 0101 से तो यहाँ पर जो 5th bit रहेगी वो 0 रहेगी 00101 हो जाएगा the given number in 2's compliment क्योंकि positive है तो इसको हमने 101 से ही represent करा अगर यही negative number given है तो हम क्या करेंगे इसका 2's compliment निकालेंगे 101 का 2's compliment क्या हो जाएगा 011 और यहाँ पर क्योंकि negative number है sign bit 1 हो जाएगी और यहाँ पर pad करेंगे 1 से रईट अगर हमारे पास एक और number given है अब हमें find out करने decimal में number क्या है number given है 1010 तो अब यहाँ पर जब हमने 1 देखा तो हमें पता लगा कि number तो negative है 1 हटा दिया negative लगा दिया तो इसको negative है तो इसका मतलब यह जो representation है यह 2's compliment representation है यह हमारे पास n dash given है n dash given है तो हम n निकाल सकते है 010 के लिए n क्या हो जाएगा 110 इसी का reverse करने 2's compliment जैसे निकालते जै उसका reverse करने हमें पता लग जाएगा 010 110 का 2's compliment 110 रिप्रेजेंट करते है 6 को तो जो मेरा given number है decimal में वो है minus 6 ओके जो minus 6 है उसे हम 1010 से रिप्रेजेंट करते हैं So I hope आपको सारा concept बहुत अच्छे से समझाय होगा सारे compliment बहुत अच्छे से समझाय होंगे अगर कहीं पे भी किसी भी पार्ट में कुछ भी डाउट अपने डाउट को comment section में जाकर लिख दीजए I will be trying to resolve your doubt as soon as possible I hope आपको session पसंद आया होग अगर पसंद आया है like करिये, subscribe करिये दोस्तों के साथ share करिये and also give me your feedback Thank you so much